नमस्कार दोस्तों Vintage Audio Memories में आपका स्वागत है तो कैसे हैं आप लोग दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ JK का एक और डेक दोस्तों इससे पहले भी आप JK का एक ट्रेक्टर वाला डेक देख चुके हैं और ये भी ट्रेक्टर वाला ही है लेकिन इसका डिजाइन थोड़ा सा अलग है थोड़ा सा अदुबुत है दोस्तों तो जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं ये बोक्स है ये brand new deck है दोस्तों इस box के अंदर deck रखा हुआ है और यहां पर सभी चीजे लिखा हुआ है branding model बगएरा बगएरा लेकिन जो जरूरी चीजे वो ये है anti theft दोस्तों चोरी से बचाने के लिए इसे design किया गया है चोरी मतलब दोस्तों cassette player की चोरी तो नहीं हो सकती थी क्योंकि ये तो nut world के साथ कसा रहता था हमारे tractors में और क्योंकि tractor open रहते है दोस्तों खुला रहता है तो वहां से जो cassette होती थी वो कई बार कुछ जो सरारती बच्चे होते थे वो छेड़ चाल कर सकते थे या एक वार हो सकता था कि कोई cassette उसमें से उठा ले उसी से बचाने के लिए इसको डिजाइन किया गया है दोस्तों और बॉक्स में कुछ खास सीजे नहीं है यह ब्रेंडिंग है और कलर लिखा हुआ है ब्लू इसके लाब अंदर देख लेते हैं इसको यहां पर दोस्तों यहां डिजाइन दिया गया है इसका इस तरब से और यह रहा दोस्तों इसके अंदर जो cassette player है काफी भारी भरका में दोस्तों मेरे क्याल से साड़े चार किलो के आसपास इसका weight होगा बहुत ही अच्छी cabinet यह बनाई गई है और दोस्तों यह पैकेट के ऊपर एक यह देखे चाबी मिल जाती है क्योंकि यह anti theft दोस्तों इसमें लोक है एक साला दिया हुआ है और तो दोस्तों यह है ऐसे प्लेयर ऊपर की तरब आप देख रहे हैं जेके की ब्रेंडिंग और बहुत ही जबरदस्त यह बहुत मजबूत यह cabinet है दोस्तों और यह फ्रेंट पैनेल आप देख रहे हैं सेंटर में यह लोक दिया गया है और यहां लिखा भी है anti theft system नीचे पावर के LED है बाकी यहां पर बोलियम लेफ्ट और बेस्टेबल और यह राइट चैनल के लिए बोलियम बेस्टेबल उसी तरह से और दोस्तों यह पीछे की तरफ है इसका यह देख रहे है आप वायर जैसे कार कैसेट प्लेयर में होते हैं वह उसी तरह से वायर दिये गए हैं यह दो पावर सप्लाई के लिए रैड और ब्लैक और बाकी यह दो दो करके जो स्पीकर लेफ्ट और राइट के लिए है डिटेल में दोस्तों यहां पर लिखा है बहुत अच्छी तरह से कंपनी ने लिख कर दिया है कि सब भी चीजें आप देख रहे हैं बार बोल्ट रेड पिलस के लिए ब्लैक माइनस के लिए पूरा दिली दिखा है दोस्तों और यह साइडों में दोस्तों यह डबल जो नट लगाने के लिए जगा दी गई है और दोस्तों यह है इसकी च और लोक खोलने के बाद यह सिलाइड करके बहार आता है यह देखिए आप पूरा मेकनेस पूरा एकदम बहार आ जाएगा कि यह देखिए कुछ भी इसमें हिडन नहीं है कुछ भी चीजे छुपी भी नहीं है और पीछे की तरफ से वायर निकली हुई थी मैं उसको अंदर ले लेता हूं और हम नीचे पूरा कर लेते हैं अलग यह देखिए दोस्ता जो यह कैप है इसका जो कैबनेट है वो अलग हो गया है और यह है पूरा मसीन आप देख रहे हैं और बहुत ही नीट एकदम क्लीन मेकनिसम में लगा है गोल्डन और इसकी खुपसूरती के साथ साथ दोस्तो जो बोर्ड की खास्यत है वो भी बताने से मैं रह नहीं सकता हूं बोर्ड की खास्यती है दोस्तो कि JK ब्रेंड का ही बोर्ड इसमें यूज किया गया है बोर्ड के उपर ब्रेंडिंग है और 44-442 IC के साथ base travel section दोस्तों बहुत अच्छा इन्हों ने design किया है 44-44 2 IC के जो FND के deck होते हैं जिनमें बड़ा circuit आता था और बहुत अच्छा base travel आता था दोस्तों उसके उससे मैं इसकी तुलना कर सकता हूँ बिल्कुल और यह उससे किसी भी माईने में कम नहीं है दोस्तों आप सभी जानते हैं कि cassette player में कोई भी कमी होती है मैं विल्कुल नहीं चूपता हूँ बताने से मुझे परवान नहीं होती है एक बार को कि वो अच्छे मूलिय में sell होगा या नहीं होगा बाकी यह चीज ऐसी है दोस्तों इसमें मुझे कोई भी कमी नहीं दिख रही है बताने के लिए अलग इसका डिजाइन थोड़ा सा अलग है अद्भूत है लेकिन दोस्तों उस टाइम के हिसाब से अगर हम सोचें जब यह चलते थे और इनको डिजाइन किया गया था अपने छेंची स्पीकर के साथ इससे बड़ा स्पीकर तो मेरे पास नहीं है और दोस्तों मेरे इन स्पीकर में ट्विटर नहीं है तो जनकान आपको साइद कम सुनाई दे बाकि इसकी हिंदी गाने का टेस्टिंग वीडियो दोस्तों डीटेल में मैं आपको वोट्सप पे सेयर कर दूँगा हमेशा की तरह चली पिले करते हैं दोस्तों ज्यादा देर नहीं चलाओंगा कोपिराइट इस वह आ सकता है हम इसे फोरवड कर लेते हैं आगे दोस्तों इसी ब्लैंक केसिट में कुछ नो कोपिराइट कंटेंट वाला जो यूटूब से मैंने रिकॉर्ड करके रखा है वही है हुआ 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 है दोस्तों आप एरफोन का इस्तेमाल करके सुनेंगे तो आपको बेस जरूर सुनाई देगा और थोड़ी सी आपको मैं जहनकार सुनवाने के लिए ये एक चैनल पर ट्विटर कनेक्ट करके देखते हैं क्या होता है ये मैं आपको थोड़ी सी जहनकार सुनाने की कोशिश करूंगा दोस्तों हिंदी गाने में शुनने कर दोस्तों जो आनन्द है वो इसमें तो कभी पता नहीं चलेगा तो आप मुझे वोट्सअप करें मैं आपको हिंदी गाने का डेटेल वीडियो वोट्सअप पे शेयर कर दूंगा और दोस्तों इस रही बात इसके प्राइस की तो जैसा कि कम्यूनिटी सेक्षन में मैंने पहले ही पोस्ट कर दिया था 2500 रुपए 2500 रुपीज दोस्तों जो इसका प्राइस है और अग्या आपने देखी लिया है इसके बारे में वहती बेहतरीन इक्वालिटी का ये स्क्रिप्शन वोक्स में मिल जाएगा और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद दोस्तों इसी तरह बने रही है मेरे साथ और अगर चैनल पर आप नए हैं तो करप्या करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को जरूर दमाएं दोस्तों जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके चलिए इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नमस्कार दोस्तों